Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना 2023 के संबंध में बार बार पूछे जाने वाले जो प्रश्न हैं। दोस्तों, किसी भी तरह की कन्फ्यूजन की स्थिति हितग्राहियों को ना हो, इसलिए यह वीडियो उनके लिए ज़रूरी है। दोस्तों, इसमें लगभग 40 क्वेश्चन हैं और उनके आंसर भी हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, वीडियो में लास्ट तक बने रहें। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। मुख्यमंत्री ladli behna yojna 2023 के उद्देश्य क्या हैं? तो दोस्तों, महिलाओं के आर्थिक स्वावलंबन, उनके स्वास्थ्य एवं पोषण स्तर में सतत सुधार एवं परिवार के निर्णयों में उनकी भूमिका सुदृढ़ करने हेतु यह योजना लाई गई है। योजना अंतर्गत हितग्राहियों की पात्रता क्या निर्धारित की गई है? तो दोस्तों, योजना में उल्लेखित अपात्रता की श्रेणी में नहीं आने वाली 1 जनवरी उन्नीस के पश्चात परंतु 1 जनवरी 2000 तक जन्मी मध्य प्रदेश की स्थानीय निवासी समस्त महिलाएं, विधवा, तलाकशुदा एवं परित्यक्ता महिला सहित वर्ष 2023 में आवेदन हेतु पात्र होंगी। क्या योजना अंतर्गत परिवार की आय की भी कोई सीमा है? तो दोस्तों हाँ, योजना के अंतर्गत ऐसी महिलाएं अपात्र होंगी जिनके परिवार की सम्मिलित रूप से वार्षिक आय ढाई लाख से अधिक हो। चौथे नंबर पे आते हैं, क्या आयकर दाता होने पर भी योजना का लाभ मिलेगा? तो दोस्तों नहीं, यदि आवेदिका के परिवार का कोई भी सदस्य इनकम टैक्स पेई है तो योजना अंतर्गत वह अपात्र होगी। पाँचवें पे है, योजना अंतर्गत आयकर दाता से आशय क्या है? तो दोस्तों, ऐसे व्यक्ति से है जिसके द्वारा विगत वर्ष में आयकर योग्य आय होने के कारण आयकर रिटर्न दाखिल किया हो, आईटीआर सबमिट किया हो। छठवें नंबर में, क्या शासकीय सेवा में कार्यरत महिलाओं को भी योजना का लाभ मिलेगा? तो दोस्तों नहीं, यदि आवेदक के परिवार का कोई भी सदस्य भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के शासकीय विभाग, उपक्रम मंडल, स्थानीय निकाय में नियमित स्थायी कर्मी, संविदा कर्मी के रूप में नियोजित हो अथवा सेवानिवृत्त उपरांत पेंशन प्राप्त कर रहा हो तो वह अपात्र होगी, परंतु मानसेवी कर्मी तथा आउटसोर्स एजेंसी के माध्यम से नियोजित कर्मचारी अपात्र नहीं होंगी। अब आइए देखते हैं सातवें नंबर पे, क्या आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका, आशा कार्यकर्ता अथवा अन्य मानसेवी कर्मी योजना अंतर्गत लाभ प्राप्त कर सकेंगी? तो जी हाँ, यदि महिला योजना में उल्लिखित अपात्रता की श्रेणी में नहीं आती तो वह लाभ प्राप्त करने हेतु पात्र है। किसी महिला के मात्र आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका, आशा कार्यकर्ता अथवा अन्य मानसेवी कर्मी होने के कारण वह अपात्र नहीं मानी जाएगी। आठवें नंबर में दोस्तों, आवेदिका किसी अन्य योजना में भी लाभार्थी है, उस योजना से प्रतिमाह एक हज़ार रुपये से कम प्राप्त कर रही है तो क्या योजना के लिए पात्र है? तो दोस्तों हाँ, एक हज़ार रुपये में बची हुई राशि का भुगतान आवेदिका को किया जाएगा, सिर्फ सामाजिक न्याय विभाग की पेंशनकर्ता के लिए। उदाहरण, यदि आवेदिका सामाजिक न्याय विभाग की पेंशनकर्ता है, आवेदिका को छः सौ रुपये की राशि मासिक प्राप्त हो रही है तो ऐसे चार सौ रुपये की शेष राशि जोड़कर उनको दिए जाएंगे।
नौवें नंबर पे यदि आवेदिका के परिवार का कोई सदस्य स्थानीय निकाय में जनप्रतिनिधि है तो क्या योजना का लाभ मिलेगा? तो दोस्तों नहीं मिलेगा। यदि आवेदिका के परिवार का कोई स्थानीय सदस्य स्थानीय निकाय में निर्वाचित जनप्रतिनिधि है तो योजना का लाभ नहीं मिलेगा, किंतु पंच एवं उप सरपंच होने पर आवेदिका अपात्र नहीं मानी जाएगी। दसवें नंबर पे यदि आवेदिका के परिवार का कोई सदस्य वर्तमान अथवा भूतपूर्व सांसद, विधायक अथवा केंद्र सरकार या राज्य सरकार के किसी बोर्ड, निगम, मंडल, उपक्रम का अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, संचालक, सदस्य हो तो क्या आवेदिका योजना का लाभ ले सकती है? तो नहीं ले सकती। ग्यारहवें नंबर पे योजना अंतर्गत लाभ लेने हेतु आवेदिका को किन किन प्रमाण पत्रों की आवश्यकता होगी? ये सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि लोग प्रमाण पत्र जुटाने में लगे हुए हैं। तो योजना अंतर्गत लाभ लेने हेतु आवेदिका को आवेदन पत्र के साथ किसी भी प्रकार का प्रमाण पत्र संलग्न करने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों प्रमाण पत्र की बात हो रही है। आवेदिका द्वारा आवेदन हेतु आवश्यक जानकारी के पत्रक में की गई स्वघोषणा ही पर्याप्त है। बारहवें नंबर पे आवेदिका को योजना अंतर्गत लाभ लेने हेतु आवेदन हेतु समस्त आवेदन हेतु आवश्यक जानकारी का पत्रक कहाँ से मिलेगा? तो दोस्तों ग्राम पंचायत कार्यालय, वार्ड कार्यालय, जो योजना अंतर्गत शिविर लगेंगे उसमें और आंगनबाड़ी केंद्र से निःशुल्क प्राप्त किया जाएगा। आवेदिका को अपने आवेदन हेतु आवश्यक जानकारी के पत्रक की ऑनलाइन प्रविष्टि कहाँ करानी होगी? तो दोस्तों आवेदिका को अपने आवेदन हेतु आवश्यक जानकारी के पत्रक की ऑनलाइन प्रविष्टि ग्राम वार्ड कार्यालय में आयोजित होने वाले कैंप में करानी होगी। चौदहवें नंबर पर योजना अंतर्गत लाभ लेने हेतु आवेदिका को किन किन दस्तावेज जानकारियों की आवश्यकता है? दोस्तों ग्यारहवें नंबर पे प्रमाण पत्र की बात हो रही थी, यहाँ पे ये दस्तावेज हैं, डाॅक्युमेण्ट्स, ये चीज़ आप ध्यान रखें। तो दोस्तों यहाँ पे आवेदिका के पास परिवार समग्र आईडी, व्यक्तिगत समग्र आईडी, आधार कार्ड, स्वयं का आधार लिंक, डीबीटी इनेबल्ड बैंक खाता, मोबाइल नंबर जिस पर आवेदन की ऑनलाइन प्रविष्टि के समय ओटीपी भेजा जाएगा होना आवश्यक है। योजना अंतर्गत परिवार से क्या आशय है? तो परिवार से आशय है पति पत्नी, उन पर आश्रित बच्चे जो परिवार समग्र आईडी में सम्मिलित हैं। क्या एक ही परिवार से एक से अधिक पात्र महिला भी आवेदन कर सकती हैं? तो हाँ, परिवार का अर्थ पति पत्नी और उन पर आश्रित बच्चे, न कि संयुक्त परिवार। Aadhaar link DBT enabled bank खाते से क्या आशय है? Aadhaar link DBT enabled bank खाते से आशय बैंक खाते का आवेदिका के आधार से लिंक होना अथवा तथा आधार नंबर के माध्यम से राशि का बैंक खाते में इस अंतरण से है। अठारहवें नंबर पे आवेदिका अपने बैंक खाते को आधार लिंक डीबीटी इनेबल्ड कर सकती है। तो दोस्तों आवेदिका द्वारा अपने बैंक की शाखा में अथवा उक्त बैंक के अधिकृत कियोस्क में जाकर बैंक खाते को आधार लिंक एवं डीबीटी इनेबल्ड करने का सहमति पत्र भरने के उपरांत बैंक की शाखा अथवा उक्त बैंक के अधिकृत कियोस्क द्वारा आवेदिका की बैंकिंग ई केवाईसी के सत्यापन उपरांत उनके खाते को आधार लिंक डीबीटी इनेबल्ड कर दिया जाता है।
उन्नीसवां नंबर है, क्या आवेदिका और उनके पति अथवा परिवार किसी अन्य सदस्य के साथ संयुक्त खाता है तो क्या योजना अंतर्गत पात्र होने पर उक्त खाते में राशि प्राप्त कर सकती हूँ? तो दोस्तों जी नहीं, इसके लिए स्वयं का खाता डीबीटी एनेबल्ड होना अनिवार्य है। समग्र पोर्टल में ई के वाई सी से क्या आशय है? तो दोस्तों आशय किसी व्यक्ति की समग्र पोर्टल में स्वयं की समग्र आईडी एवं उसके आधार में दर्ज जानकारी का नाम, अभिभावक का नाम, जन्मतिथि, लिंग का मिलान करने से है। उक्त दोनों आईडी में जानकारी एक समान होने पर समग्र पोर्टल में ई के वाई सी तत्काल सत्यापित हो जाती है। इक्कीस इक्कीसवें नंबर पे समग्र पोर्टल में ई के वाई सी कहाँ से कराई जा सकती है? तो ये है दोस्तों नज़दीकी लोक सेवा केंद्र, एमपी ऑनलाइन कियोस्क या सीएससी सेंटर पर जाकर अपने आधार ई के वाई सी दो तरीके से निःशुल्क करा सकते हैं। पहला, आधार लिंक मोबाइल पर ओटीपी के माध्यम से, इसके लिए आधार से मोबाइल नंबर पूर्व से लिंक होना अनिवार्य है। और दूसरा है बायोमेट्रिक डिवाइस के माध्यम से सत्यापन द्वारा। क्या आवेदिका स्वयं स्वयं समग्र पोर्टल में ई के वाई सी कर सकती है? तो दोस्तों समग्र पोर्टल में आवेदिका स्वयं के द्वारा भी निःशुल्क ई के वाई सी कर अपने समग्र आईडी को आधार से लिंक कर सकती है। आवेदिका स्वयं समग्र पोर्टल में ई के वाई सी कैसे कर सकती है? तो दोस्तों जो समग्र की समग्र पोर्टल का वेबसाइट है Samagra dot G O V dot in में अपनी समग्र आईडी प्रविष्ट कर आधार नंबर दर्ज करें। आधार से प्राप्त ओटीपी को प्रविष्ट कर अपने आधार को सत्यापित करें। मोबाइल नंबर दर्ज कर ओटीपी से सत्यापित करें। ऐसे में आधार में दर्ज आवेदिका का नाम, जन्मतिथि, लिंग का समग्र डाटा से मिलान होने पर आवेदिका का आधार ई के वाई सी सफलतापूर्वक हो जाएगा। मिलान न होने की स्थिति में आधार ई के वाई सी का अनुरोध स्थानीय निकाय को अनुमोदन हेतु प्रेषित किया जाए हो जाएगा। चौबीसवें नंबर पे यदि आवेदिका की समग्र आईडी एवं आधार में पृथक पृथक जानकारियां दर्ज हैं तो आवेदिका समग्र पोर्टल में अपनी ई के वाई सी कैसे सत्यापित कर सकती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यदि आवेदिका समग्र आईडी एवं आधार में पृथक पृथक जानकारियां दर्ज है तो समग्र पोर्टल में आधार में दर्ज जानकारी के समग्र को ओवरराइट करने का प्रावधान है, जिसके लिए आवेदिका को पोर्टल पर ऑनलाइन सहमति के ऑनलाइन अनुरोध पर स्थानीय निकाय के अनुमोदन उपरांत दोनों आईडी में समग्र एवं आधार एक समान हो जाती है और ई के वाई सी पूर्ण हो जाती है। क्या योजना अंतर्गत फॉर्म भरने अथवा समग्र के ई के वाई सी का पूर्ण कराने हेतु आवेदिका कोई शुल्क देना होगा? तो दोस्तों जी नहीं, उक्त दोनों सेवाएं निःशुल्क रहेंगी। क्या आवेदिका के परिवार का कोई सदस्य योजना अंतर्गत अपात्रता रखने वाली श्रेणी में आता है परंतु वह आवेदिका के समग्र आईडी में सम्मिलित नहीं है, तो क्या आवेदिका उस व्यक्ति के कारण योजना के अंतर्गत अपात्र मानी जाएगी? तो दोस्तों नहीं मानी जाएगी। क्या सदस्य समग्र एवं परिवार समग्र आईडी नहीं होने पर आवेदन किया जा सकता है तो नहीं। आवेदन करने के पहले आवेदिका को सदस्य समग्र एवं परिवार समग्र आईडी के लिए समग्र पोर्टल पर आवेदन करना होगा। सदस्य समग्र एवं परिवार समग्र आईडी बन जाने के बाद ही आवेदिका योजना के लिए आवेदन कर सकती हैं। समग्र में वैवाहिक स्थिति गलत दिखाई जा रही है, इसके लिए क्या करना होगा? तो ग्राम पंचायत वार्ड कार्यालय में जाकर वैवाहिक स्थिति को बदलने के लिए आवेदन करना होगा। यदि आधार में जेंडर या जन्म तिथि गलत दिखाई दे रही तो क्या करना होगा? तो आधार केंद्र पर जाकर आधार अपडेट करने के लिए आवेदन करें। समग्र में ई के वाई सी हो गया तथा आधार बैंक से जुड़ा नहीं है तो इसके लिए क्या करना होगा? तो संबंधित बैंक शाखा में जाकर आधार नंबर के साथ आवेदन जमा करें एवं डीबीटी को भी सक्रिय करवाने का अनुरोध करें। आधार बैंक से लिंक है पर डीबीटी सक्रिय नहीं है, इसके लिए क्या करना चाहिए? तो बैंक में जाकर डीबीटी को भी सक्रिय करवाने का अनुरोध करना है। आवेदन की स्थिति कैसे देखें? तो दोस्तों इसमें जो दिया हुआ है C M Ladli Behna dot M P dot G O V dot in पर जाकर आवेदन की स्थिति पर क्लिक करना होगा। अपना आवेदन नंबर, सदस्य समग्र आईडी भरकर एवं समग्र रजिस्टर रजिस्टर्ड मोबाइल मोबाइल नंबर पर ओटीपी वेरीफाई कर देखा जा सकता है। आवेदन की अंतिम तारीख क्या रहने वाली है? तो ये रहेगी तीस अप्रैल। किसी अपात्र आवेदिका के लिए आपत्ति कैसे की जाएगी? तो पंजीयन प्रक्रिया समाप्त हो जाने पर एक मई को पोर्टल पर अंतिम सूची प्रकाशित कर दी जाएगी और यदि कुछ ऐसा लगता है तो आपत्ति एक मई से पंद्रह मई तक दर्ज कर सकते हैं। आपत्ति का निराकरण कब से कब तक? तो सोलह मई से तीस मई तक। पात्र महिलाओं के खाते में राशि कब ट्रांसफ़र कर दी जाएगी? दस जून से जून तक एवं अगले महीने से हर दस तारीख को राशि ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। प्राप्त राशि को कैसे देखें? तो प्राप्त राशि की स्थिति देखने के लिए पोर्टल पर जाकर आवेदन की स्थिति पर क्लिक करना होगा एवं अपना आवेदन नंबर, समग्र सदस्य आईडी भरकर समग्र रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी वेरीफाई कर देखा जा सकता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये सारे क्वेश्चन मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के अंतर्गत जो इसमें दिए हुए हैं लाभप्रद होंगे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।